ताज़ा खबरों के लिए हमारे आरआरसी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
दीपावली के समय बाजार में प्याज का भाव सौ रुपये किलो प्रति किलो हो सकता है। इस प्रकार की संभावना जताई जा रही है। केंद्र सरकार ने प्याज के भंडारण पर प्रतिबंध लगा दिया है और व्यापारियों ने भी प्याज की नीलामी रोक दी है, जिसके कारण प्याज उत्पादक किसान परेशान हो गए हैं। दीपावली के समय खुदरा बाजार में सौ रुपये प्याज का भाव जा सकता है, इस प्रकार की संभावना जताई जा रही है। केंद्र सरकार ने प्याज के भंडारण पर प्रतिबंध लगा दिया है और व्यापारियों ने प्याज की नीलामी रोक दी है। परिणाम स्वरूप किसानों से प्याज की 75 प्रतिशत खरीद बंद हो गई है। केंद्र सरकार ने 25 टन प्याज की भंडारण सीमा निर्धारित की है। अधिक प्याज वाले व्यापारियों ने नीलामी में भाग नहीं लिया है। व्यापारी प्याज की खरीद में और स्मार्ट हो रहे हैं, क्योंकि केंद्र सरकार ने प्याज भंडारण पर प्रतिबंध लगाया है। नीलामी बंद होने से किसानों को भारी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे ही रहा तो आने वाले दिनों में प्याज आम लोगों की आंखों में काटने से पहले ही आंसू ला सकते हैं। अगर प्याज की कीमतें मौजूदा गति से बढ़ती रही तो प्याज की कीमतें इस दिवाली तक आसमान छू सकती है। वर्तमान समय में चिल्लर बाजार में प्याज के भाव 50 से 70 रुपए प्रति किलो चल रहे हैं। नासिक का लासलगांव प्याज की सबसे बड़ी मंडी है, जहां से पूरे देश में प्याज भेजा जाता है, परंतु पिछले दो दिनों से प्याज की नीलामी बंद है, जिसके कारण प्याज उत्पादक चिंतित है। अघोषित प्याज नीलामी प्रतिबंध से प्याज उत्पादकों को भारी नुकसान हो रहा है, जिसके कारण किसानों की मुश्किलें बढ़ गई है। वहीं महाराष्ट्र राज्य प्याज उत्पादक संघ में निराशा व्याप्त हो गई है, क्योंकि केंद्र सरकार ने 25 टन प्याज भंडारण की सीमा निर्धारित की है, जिसके कारण आने वाले दिनों में प्याज के भाव आसमान छू सकते हैं।